StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का StudyIQ में। मैं हूं आपका दोस्त राहुल साईगांवकर। दोस्तों आज हम लोग एक बहुत ही दिलचस्प चर्चा करने वाले हैं इंटरनेशनल रिलेशन से जुड़ी हुई, लेकिन हम लोग यहाँ पे इंडिया स्पेसिफिक डिस्कशन नहीं करने वाले हैं। हम लोग दो अलग देशों के बारे में चर्चा करने वाले हैं। तो कौन से वो दो देश हैं, हम लोग चर्चा करने वाले हैं जर्मनी और चाइना के बारे में, यानी कि this discussion is about the Sino German relations. अब आप सोच रहे होंगे सर ये डिस्कशन हो क्यों रही है, वाई इज दिस इंपॉर्टेंट? क्योंकि हाल ही में एक बहुत ही बड़ी डेवलपमेंट हुई है। हाल ही में जर्मनी के जो चांसलर है olaf scholz, उन्होंने विजिट किया चाइना को। I am repeating, German chancellor Olaf Scholz visited Beijing in November first week. Although it was a very short visit, still it is very very significant. अब ये क्यों सिग्निफिकेंट बनती है? देखिए, हम जानते हैं कि पोस्ट पैंडेमिक वर्ल्ड में धीरे धीरे leaders are now visiting other countries. Bilateral visit हो गए या फिर मल्टीलैटरल विजिट हो गए, क्योंकि कोविड नाइन्टीन में तो सब कुछ ही बंद था, सब कुछ वर्चुअल हो गया था। लेकिन अभी लीडर्स आर विजिटिंग, जैसे prime minister Modi last year visited Glasgow C O P twenty six के लिए, इस साल वो बाली भी गए थे जी ट्वेंटी मीटिंग के लिए। तो वैसे ही लीडर्स आर नाउ विजिटिंग. तो ये इतनी बड़ी बात क्यों है? क्योंकि अगर हम लोग चाइना की बात करें, चाइना को भी बहुत सारे लीडर्स ने विजिट किया हुआ है, जैसे आसियान के लीडर्स ने पहले विजिट किया हुआ है, या फिर पाकिस्तान के फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ने विजिट किया, करंट प्राइम मिनिस्टर ने भी विजिट किया था। लेकिन अगर हम लोग बात करें इस साल की शुरुआत से, इस साल की शुरुआत में फरवरी 24 2022 से रशिया और यूक्रेन के बीच एक युद्ध चल रहा है, और जब से ये युद्ध शुरू हुआ है पूरा ग्लोबल पॉलिटिक्स या फिर वर्ल्ड सिनारियो में एक डिवाइडिंग लाइन बन चुकी है। यानी कि एक तरफ है यूनाइटेड स्टेट्स और उनके एलाइज। अब कौन है उनके allies? European Union, UK and other western countries. अब उसी यूरोपियन यूनियन में आता है जर्मनी, और दूसरी तरफ है रशिया, रशिया के साथ है चाइना, रशिया का समर्थन कहीं ना कहीं चाइना जरूर कर रहा है। तो एक डिवाइडिंग लाइन बन चुकी थी। और अभी उसी वेस्टर्न ब्लॉक से one of the major country, जब मैं यूरोपियन यूनियन की बात करूं, दो अल्फाबेट से ई यू, मैं उसको एक्चुअली ट्रांसलेट भी कर सकता हूं to G F, that means Germany and France, two big countries. उसमें से एक कंट्री के लीडर ने विजिट किया चाइना को। That is how this is very significant. Although हम लोग यहाँ पे इस विजिट के ऊपर ज्यादा फोकस नहीं करने वाले, ऑल्दो विजिट के बारे में बात जरूर करेंगे, बट हम लोग चर्चा करने वाले हैं इसका मतलब क्या है for the global world order. हम लोग हमेशा कोल्ड वॉर 2.0 की बात करते हुए आ रहे हैं, डिवीजन इन द वर्ल्ड की बात करते हुए आ रहे हैं। तो German chancellor की जो विजिट है, इससे ग्लोबल ऑर्डर के ऊपर क्या एक प्रभाव पड़ सकता है, उसके ऊपर हम लोग चर्चा करने वाले हैं। Of course at the end of the discussion हम लोग इंडिया के बारे में थोड़ी सी चर्चा जरूर करेंगे। So will understand why this visit is very very significant for the global world order, for Germany itself and in general for global politics, right?
That would be the agenda in this particular discussion. Now to get to know all that, मेरे साथ बने रहिए टिल द वेरी एंड. चलिए शुरुआत करते हैं। But before that, do remember, if you want to prepare for UPSC Civil Services, if you are aspiring to become IAS और IPS और a civil servant, then you are at the right spot. Why? Because StudyIQ is one-stop solution. We have created a foundation batch for you. Batch number 9 would be very, very ideal for all of you for preparation for 2024 Civil Services Examination. It's the most comprehensive program, the most affordable program, because you will get the entire program for 18,999. Entire program where you will get complete coaching, complete classes, 1000 plus hours of live classes directly delivered at your home, basically online, with doubt clearing sessions. You have one-to-one mentorship, you have group mentorship, everything. In fact, this includes prelims test series also. That means almost 40-45 mock tests you'll get for prelims. That means for 2024 prelims, you'll be prepared. For mains, you'll be prepared. For interview also, you will be prepared. So do not miss out on this particular program. Visit our website, www.studyiq.com, or you can also download our app. On the app, you get all the information. And do not forget to use my code. If you want maximum discount, you got to use the code Rahul Live, capital R A H U L L I V E, without any spaces, right? Let's move on. चलिए, जैसे कि मैंने आपको बताया, हमारी चर्चा होने वाली है जर्मनी और चाइना के रिलेशंस के बारे में। अब स्पेसिफिकली हम लोग यहाँ पे जर्मनी के ऊपर थोड़ा सा फोकस करेंगे, क्योंकि जर्मनी के लीडर ने विजिट किया। अगर हम लोग जर्मनी की पॉलिसी की बात करें, देखिए इससे पहले olaf scholz से पहले लीडर थी एंगेला मर्कल। अब एंगेला मर्कल की पॉलिसीज हम लोग जानते हैं, ऑलमोस्ट 17-18 साल के लिए वो जर्मनी को रूल कर चुकी हैं। काफ़ी रियलिस्ट पॉलिसीज उन्होंने फॉलो की, और उसी समय के दौरान, मैं कहूँगा उनके कार्यकाल के दौरान चाइना के साथ रिलेशंस काफ़ी एक्सटेंसिव बने। इसीलिए एक टर्म यूज किया जाता है उनकी पॉलिसीज को, mercantilism, right, on the on the name of Angela Merkel. तो मर्केंटलिज्म, मर्केंट, वी नो मर्केंटलिज्म जहां पे प्रॉफिट मोटिव होता है, बिजनेस ओरिएंटेड होती है आइडियोलॉजीज और आइडियाज। एक टर्म भी बना उन्हीं के नाम पे, मर्केंटलिज्म, जहां पे वो यूरोपियन सॉलिडारिटी की बात करती हैं, लेकिन चाइना के साथ भी कंटिन्यूसली डीलिंग चल रही है, या फिर दूसरे अथॉरिटेरियन गवर्नमेंट्स के साथ भी डीलिंग चल रही है। अब पिछले साल, मैं कहूँगा 2021 एंड में, एंगेला मर्कल्स टेन्योर और I can say Angela Merkel's era ended, और उसके बाद चांसलर बने olaf scholz. अब olaf scholz जब बने तो एक बदलाव जरूर लग रहा था कि आएगा, और olaf scholz ने उन्होंने अनाउंस कर दिया एक जाइटनवेंडे, राइट। उन्होंने कहा आई ब्रिंग जाइटनवेंडे। जाइटनवेंडे मतलब टर्निंग पॉइंट। तो उन्होंने अपनी पॉलिसीज में एक बदलाव लाया। इनफैक्ट आपको याद होगा हम लोगों ने जाइटनवेंडे के ऊपर भी एक चर्चा जरूर की थी, जहां पे मैंने आपको बताया कि olaf scholz की पॉलिसीज थोड़ी स्ट्रिंजेंट पॉलिसीज हो चुकी है। रशिया यूक्रेन का जब से युद्ध शुरू हुआ है, उन्होंने एक हार्ड लाइनर अप्रोच जरूर यूज किया हुआ है, जैसे कि नॉर्ड स्ट्रीम 2 जो पाइपलाइन है ऑनलाइन नहीं होगी, उन्होंने ये बता दिया। इसके अलावा उन्होंने अपना डिफेंस का बजट और भी ज़्यादा बढ़ा दिया। अब जर्मनी अगर आप देखें, Germany was a part of both the wars, World War 1, World War 2, और जर्मनी का एक्सपीरियंस हम लोगों ने देखा है। तो वहां पे इतना ज़्यादा डिफेंस बजट के ऊपर स्पेंडिंग की डिटरेंस के नाम पे। साथ ही साथ उन्होंने यूक्रेन, यूक्रेन को भी बहुत सारे आर्म्स एंड एमुनिशन को भी सप्लाई किया हुआ है, right. That is basically Zeitenwende, that means a turning point in the policy. लेकिन एक चीज हम लोग जरूर देख सकते हैं, commonality between mercantilism and this so called Zeitenwende of Olaf Scholz is this Wandel durch Handel, यानी कि वैंडल डच हैंडल मतलब चेंज थ्रू ट्रेड, यानी कि ट्रेड के ऊपर इनका काफी ज्यादा फोकस रहा है और इसी ट्रेड को सेंटर में रखते हुए, because Wandel durch Handel change through trade is also one of the core tenets of Olaf Scholz policy, जिन्हें जिसे उन्होंने बताया था जाइटनवेंड, एक टर्निंग पॉइंट। अब इसी जाइटनवेंड को फॉलो करते हुए ही विजिटेड Beijing, जैसे कि मैंने आपको बताया, अ वेरी बिग थिंग। क्यों? क्योंकि जब से रशिया यूक्रेन का युद्ध शुरू हुआ है, या फिर जब से मैं कहूंगा जी जिनपिंग ने पावर को कैप्चर किया, China is authoritarian country, single single party, I would say single leader country, एक ही लीडर है। हाल ही में उन्होंने तीसरे टर्म के नाम पे परपेचुअल लीडरशिप को उन्होंने सपोर्ट कर दिया कि वही मोस्टली लाइफ टर्म प्रेसिडेंट ही रहेंगे चाइना के। अब उस डेवलपमेंट के बाद ही Olaf Scholz becomes the first leader, first leader I would say COVID nineteen pandemic के बाद major leader from European Union, Russia Ukraine conflict शुरू होने के बाद a major leader visiting China, और जी जिनपिंग के पावर कंसोलिडेट करने के बाद भी एक मेजर लीडर है जिन्होंने विजिट किया यहाँ पे। Why? Because they want to continue trade, क्योंकि वो चीजें बदलना चाहते हैं थ्रू ट्रेड ऑल्सो। हाल ही में नवंबर फर्स्ट वीक उन्होंने विजिट किया। अब बहुत ही छोटी सी विजिट थी, मैं कहूँगा वन डे की विजिट, वन डे भी नहीं थी। In fact he was in China, he was in Beijing for only eleven hours, ग्यारह घंटों के आसपास थे वो। जी जिनपिंग के साथ उन्होंने मुलाकात की और कुछ अनाउंसमेंट I, not not very important person, लेकिन हुआ क्या इसके ऊपर थोड़ा ध्यान देते हैं कि दोनों ने मिलकर न्यूक्लियर वेपन्स के ऊपर स्टेटमेंट दिया कि न्यूक्लियर वेपन्स इस्तेमाल नहीं होने चाहिए। हम जानते हैं कि रशिया यूक्रेन वॉर जब से शुरू हुआ है एक न्यूक्लियर खतरा सभी पे मंडरा रहा है, इजंट it? तो इन्होंने न्यूक्लियर वेपन्स नहीं यूज होने चाहिए, न्यूक्लियर फ्री वर्ल्ड की बातें की, एक रेटोरिक जरूर था। इसके अलावा एक और भी अनाउंसमेंट आई, चाइना ने अग्री किया कि जो जर्मनी में वैक्सीन मिलती है, that is BioNTech की वैक्सीन, वो चाइना में भी दी जाएगी जर्मन एक्सपैट्स को। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है। क्यों? क्योंकि चाइना अपनी खुद की वैक्सीन, राइट, साइनोवैक के ऊपर फोकस करता है, लेकिन यहाँ पे जर्मन एक्सपैट्स को जर्मनी की वैक्सीन मिलेगी करके ये अनाउंस किया गया। इसके अलावा again you can see the Wandel durch Handel, that means trade के ऊपर फोकस है। ट्रेड के अलावा मैं simply let me just put the symbol of money, that is dollar, right, यहाँ पे। क्यों? क्योंकि एक और बहुत बड़ी अनाउंसमेंट हुई है, सत्रह बिलियन डॉलर्स की एक डील अनाउंसमेंट हुई of supply of aircraft, supply of Airbus. इसके अलावा अगेन इन्होंने कहा कि हम लोग क्लाइमेट से जुड़ा हुआ बायलैटरल क्लाइमेट और ट्रांसफॉर्मेशन डायलॉग स्टार्ट करेंगे। Very small thing, again this was the basic idea of the visit. यहाँ पे भी आप देख सकते हो बहुत ही बड़ी इन्होंने डील अनाउंस की। इसका मतलब क्या है, Trade is the center spot. It, the entire Sino-German relations are connected to trade. ऐसा नहीं कि इनकी बहुत ही स्ट्रेटेजिक एक मैं कहूँगा कि रिलेशनशिप है कि डिफेंस में भी है, सिक्योरिटी में भी है, अलग-अलग डायमेंशंस में ये लोग बहुत ज़्यादा कोऑपरेट करते हैं, ऐसा नहीं है, क्योंकि आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस तो है ही है। तो ट्रेड से एक बदलाव लाने की कोशिश कर रहे हैं, राइट। अब अगर हम लोग ऑब्जर्व करें जर्मनी और चाइना की रिलेशंस पिछले एक दशक में, तो एक ऑब्जर्वेशन जरूर मिलती है, राइट। काफी ज्यादा जर्मनी रिलाई कर रहा है on China, specially in terms of trade also. अब यहां पे मैंने आपको एक आइडिया बताई, हम लोग हमेशा बात करते हैं चाइना और यूएसए की, is China beating United States of America. देखिए टेक में वो बीट कर रहे हैं, पेपर पब्लिश करने में वो बीट कर रहे हैं। मैं कहूंगा पिछले 10-15 सालों में वो यूएसए को बीट कर रहे हैं in terms of diplomatic outreach also, क्योंकि यहां पे एक सिंपल एग्जांपल मैंने आपको बताया पिछले 10 सालों का, 2010 से 2019 में कितने देशों से लीडर्स ने विजिट किया यूएसए को और चाइना को। और मैं आपकी नजर यहां पे लेकर जाना चाहूंगा, since we are talking about Germany, look at the visits of German leaders in the last 10 years, 12 visit हो चुकी है टू चाइना। और वही जर्मन लीडर्स यूएस को कितना विजिट कर चुके हैं, यूएस 8 विजिट्स फ्रॉम 2010 टू 2010। तो यहां पे हम कह सकते हैं China is beating US in terms of leader connect also, leader outreach also. इसीलिए आप देख सकते हो that's why German and Chinese relations have grown exponentially. अगर हम लोग बात करें पिछले 10 साल या फिर पिछले 20 सालों की बात करें, कंटिन्यूअसली ट्रेड इंक्रीज हो रहा है। इसीलिए कई सारे एक्सपर्ट्स ने क्रिटिसाइज भी किया है कि German policy talks about Wandel Dutch handel, लेकिन वो कहते हैं कि there is more handel and less Wandel, यानी कि बदल नहीं रहे, चीजें बदल नहीं रही, यानी कि ट्रेड एक्सटेंसिवली बढ़ रहा है। बिल्कुल trade has reached, in fact पिछले साल 2021 में it reached record level of 245 billion euros, right. अब ऐसा नहीं है कि बायलैटरल ट्रेड नहीं है, क्योंकि जर्मन एक्सपोर्ट्स भी काफी बढ़े हुए हैं to China, but nonetheless you can see the observation here कि चाइना से जो एक्सपोर्ट्स आती हैं they are much higher, German exports are much lower. यानी कि जर्मनी के जो इंपोर्ट्स है from China they have been continuously growing. मैंने आपको बताया कि ऑलमोस्ट 245 बिलियन यूरोस का ट्रेड हुआ है, जिसमें से approximately 169 billion dollars worth import ही आए हैं इनटू जर्मनी, यानी कि इंपोर्ट ज्यादा है, जर्मनी से एक्सपोर्ट कम है, बट नॉनदलेस ट्रेड बहुत ज्यादा हो रहा है। अब ये तो हमें पहले भी पता था कि ट्रेड काफी एक्सटेंसिव हो रहा है, केवल ट्रेड नहीं हो रहा है। अगर हम लोग बात करें जर्मनी से काफी सारा पैसा जा रहा है चाइना में भी, Germany has invested heavily in China. अगर हम लोग बात करें एफडीआई की, right, if you talk about FDI in the last 20 years, specially from European countries, Germany is this blue mark. और मैं चाहता हूं कि आप इस चीज को ऑब्जर्व करें कि जो ब्लू पिलर्स है वो किस तरह बढ़ रहे हैं, right. This is a huge huge foreign direct investment from Germany into China.
चाइना ने भी इन्वेस्ट किया है, चाइना ने अप्रोक्सीमेटली 40 बिलियन डॉलर्स इन्वेस्ट किए हैं जर्मन कंपनीज। लेकिन अगर हम लोग जर्मन कंपनीज की बात करें, Germany we do know about automakers, they are they are great automakers, यानी कि बढ़िया कार्स बनाते हैं, जैसे कि फोक्सवैगन है, बीएमडब्ल्यू है, सीडी है, क्राइसलर डेमलर है। तो ये तीन कंपनीज और बीएएसएफ जो केमिकल जायंट है, ये चार कंपनीज मिलके 34% एफडीआई कंट्रीब्यूट कर चुके हैं पिछले तीन सालों में, 2018 से लेकर 2021 तक इन चाइना, यानी कि यहां से पैसा गया है चाइना को। So trade is rising extensively, it is going on, it is going on and on and on. अब आप सोच रहे होंगे सर तो क्या हुआ, अभी सिचुएशन कैसी है? अगर हम लोग जियोपॉलिटिकल दृष्टिकोण से इसको देखें तो जर्मनी अभी कहां है? जर्मनी अभी एक्चुअली फंसा पड़ा हुआ है। क्यों? क्योंकि देखिए चाइना के साथ एक्सटेंसिवली ट्रेड कर रहे हैं, लेकिन आइडियोलॉजिकली अगर हम लोग बात करें तो चाइना और यूएस का ट्रेड वॉर हम जानते हैं, चाइना यूएस का आइडियोलॉजिकल वॉर, आइडियोलॉजिकल कंपटीशन भी चल रहा है। और जब से रशिया और यूक्रेन का युद्ध शुरू हुआ है तब से तो हम कह सकते हैं fault lines have been drawn. European Union, अब यूरोपियन यूनियन यूएस इन दोनों का भाग मैं कहूंगा, जर्मनी तो ईयू का भाग है भी, ईयू में मेडल मेजर लीडर है। मैं, मैंने आपको बताया कि अगर इस ईयू इन दो अल्फाबेट्स को मुझे बदलना है तो I can simply put it as GF also, मतलब जर्मनी एंड फ्रांस। उसमें से एक मेजर कंट्री है जर्मनी, जिनका ट्रेड अभी भी कंटिन्यूअसली बढ़ रहा है। और ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट थी कि जर्मनी के चांसलर चाइना विजिट कर रहे हैं after the Russia Ukraine war, क्योंकि इसको काफी क्रिटिसिज्म भी मिली। जैसे ही विजिट अनाउंस हुई, यूरोपियन यूनियन में भी बहुत से लोगों ने क्रिटिसाइज किया, यूएस की तरफ से भी क्रिटिसिज्म आया कि why the chancellor is visiting China. तो Germany is in such a tricky situation कि जो दो एलाइज, मैं कहूंगा यूरोपियन यूनियन के तो भाग ही भागे, लेकिन यूएस के साथ भी उनके रिलेशंस काफी तनावपूर्ण हो सकते हैं आने वाले समय में। ये बहुत सारे एक्सपर्ट्स बता चुके हैं that the next tussle between Germany and USA would be over German relations with the Chinese. तो ये सिचुएशन है अभी फिलहाल जियोपॉलिटिकली जर्मनी की, but still Germany standing ground, यानी कि वो चाइना के साथ डील कर ही रहे हैं कंटिन्यूसली। अब देखिए ये तो हो गई ओवरव्यू, लेकिन अगर हम लोग जर्मनी की इंटरनल पॉलिटिक्स की बात करें, जर्मनी की जो पार्लियामेंट है बंडस्टैग, उसमें भी डिवीजन हो चुका है। आप जानते हैं कि Olaf Scholz is leading a coalition government, उनकी कोएलिशन के पार्टनर्स है, उन्होंने भी इस मूव को क्रिटिसाइज किया कि चाइना के साथ इतना ज्यादा ट्रेड क्यों चल रहा है। हाल ही में एक बहुत ही बड़ी डेवलपमेंट हुई पिछले महीने अक्टूबर में कि जर्मनी ने एक डील हैश आउट की चाइना के साथ। देखिए चाइना ने इंटरेस्ट जताई, चाइना की जो कंपनी है कॉस्को, मैंने आपको कॉस्को के बारे में पहले बताया, इनफैक्ट कॉस्को का मैंने आपको मैप बताया था कि कॉस्को की रीच कितनी है in world ports, right. COSCO ने इंटरेस्ट जताई कि जर्मनी के हैमबर्ग पोर्ट में हमें इन्वेस्ट करना है, राइट। कुछ इस तरह की डील के ऊपर नेगोशिएशन चल रही थी और जर्मनी का पूरा बुंडेस्टैग या फिर जो कोएलिशन सरकार है that was divided over it. But finally Olaf Scholz की नेगोशिएशन की वजह से एक डील जरूर हुई और उस डील में कॉस्को का स्टेक मैक्सिमम हो सकता है 24.9%, कुछ इस तरह की अंडरस्टैंडिंग के साथ एक डील जरूर बनी, यानी कि चाइनीज कंपनी का मेजॉरिटी स्टेक नहीं बन सकता, बट नॉनदलेस डील जरूर हुई, यानी कि फिजर्स दिखे in internal politics in Germany also. इसके अलावा, इसके अलावा एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज देखिए, यूरोपियन यूनियन की ऑलरेडी पॉलिसी डॉक्यूमेंट है 2019 से, जहां पे उन्होंने कह दिया है कि China is a rival and a competitor. हाल ही में जी सेवन की तरफ से जर्मन फाइनेंस मिनिस्टर जो है एनालेना बॉर्बैक, उन्होंने भी कह दिया है कि we are ready to declare, G seven is ready to declare China as a competitor and rival. Now isn't it strange कि एक तरफ, जैसे कि मैंने आपको बताया, एक तरफ आपकी आइडियोलॉजी आपको कह रही है कि चाइना आपका कॉम्पिटिटर है, आपका राइवल है, चाइना के ऊपर भरोसा नहीं कर सकते, यूएस जो आपका मेजर पार्टनर है वो भी कह रहा है कि आप भरोसा नहीं कर सकते। Despite all this Germany is still betting on the Chinese, right? That is why it is a very very big development. और इसके लिए विजिट से पहले जो जर्मनी के चांसलर है olaf scholz, उन्होंने एक ओपिनियन लिखा था यहाँ पे इन दी पॉलिटिको, आप देख सकते हो, writer is Olaf Scholz himself. इन्होंने एक्सप्लेन किया चाइना विजिट को। इन्होंने ये कहा कि इन्होंने कुछ पॉइंटर्स बताए, मैं पांच पॉइंटर्स बताए थे, I don't remember all five pointers, but nonetheless मैं आपको समझा देता हूँ कि इन्होंने कहा क्या। कि उन्होंने कहा कि देखिए पूरा विश्व बदल रहा है, हम लोग कहते हैं कि चाइना बदल रहा है, चाइना में भरोसा नहीं कर सकता, लेकिन पूरा विश्व ही बदल रहा है। उन्होंने ये कहा कि चाइना अभी वो चाइना नहीं है जो 10 साल पहले था या फिर 20 साल पहले था, चाइना अभी चाइना भी बदल रहा है। इनफैक्ट उन्होंने एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज लिखी थी वहां पे। उन्होंने लिखा था कि जी जिनपिंग ने डावोस में ही स्पोक अबाउट कॉन्ट्रडिक्शन, और उन्होंने कहा कि contradiction runs the world, contradiction की वजह से ही आइडियाज रिफाइन होती है। और आप जानते हैं कि कॉन्ट्रडिक्शन कॉन्सेप्ट कार्ल मार्क्स का है, माओ का कॉन्सेप्ट है कि कॉन्ट्रडिक्शन की वजह से ही चीजें रिफाइन होती है, नए आइडियाज निकलते हैं। तो उसी का समर्थन करते हुए उन्होंने कहा कि कॉन्ट्रडिक्शन हो सकती है, अब हम में और चाइना में या दूसरी कंट्रीज में कॉन्ट्रडिक्शन हो सकती है, अलग-अलग अलग-अलग हमारे नजरिए हो सकते हैं, लेकिन तब भी हम लोग ट्रेड तो कर ही सकते हैं। Basically he justified the visit. In fact उन्होंने ये कहा कि मैं केवल एक जर्मन बन के नहीं जा रहा हूं, मैं एक यूरोपियन बन के भी जा रहा हूं। अब इसका मतलब ये नहीं कि मैं ईयू को रिप्रेजेंट कर रहा हूं, लेकिन I am, I am a European also. इसका मतलब क्या है, कहीं ना कहीं एक राप्रोशमेंट की बात जरूर उन्होंने की। इसका मतलब क्या है, इंडिकेशन ये थी कि चीजें जो भी हो, रशिया यूक्रेन के युद्ध के चलते डिवीजन जरूर हो, लेकिन हम चाइना के साथ ट्रेड करना चाहते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हो, we don't want to decouple from China, but उन्होंने ये भी कहा we can't be over reliant, यानी कि कॉशियस अप्रोच को मैं फॉलो कर रहा हूं, कुछ इस तरह की चीज उन्होंने बताई। That's the basic idea, right.
अब इस चीज़ का, इस पूरे डेवलपमेंट का मतलब क्या है, अगर हम लोग देखें तो वर्ल्ड सिनारियो, अब यहाँ पे इंडिया के लिए बहुत ही अच्छी खबर होगी ये। क्यों? क्योंकि जब से रशिया और यूक्रेन के बीच एक युद्ध छिड़ा हुआ है, वर्ल्ड की सिचुएशन कुछ इस तरह से, यानी कि एक तरफ है US, United States of America और उनके एलाइज है, राइट, और दूसरी तरफ है रशिया और चाइना, राइट। कुछ इस तरह की डिवीजन हो चुकी है। लेकिन कहीं ना कहीं ज्यादा से ज्यादा कंट्रीज, मैं कह सकता हूं इंडिया का तो स्टांस आपको पहले से ही क्लियर पता है, India is somewhere in the middle. India को हम लोगों ने मीडिएटर के तौर पे भी चर्चा की हुई है। इंडिया और रशिया के रिलेशंस और भी ज़्यादा बढ़ रहे हैं, इंडिया रशिया से और भी तेल खरीद रहा है, रुपी में पेमेंट हो रही है, राइट। तो इंडिया का स्टांस तो पता ही था, लेकिन मैं कहूँगा इंडिया के साथ अभी एक और कंट्री है जो ऑटोनॉमस पॉलिसी फॉलो कर रही है, कहीं ना कहीं यूरोपियन यूनियन की पॉलिसी से डिविएट होकर, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की पॉलिसीज को डिविएट होकर, उस यूनिटी से हट के यहां पे olaf scholz ने ये स्टेप लिया है, समवेयर अ मिडिल ग्राउंड। अब इसका मतलब क्या है, जो भी एक्सपर्ट्स बात कर रहे थे कि we are entering into era of cold war 2.0, it doesn't seem actually like cold war 2.0। क्यों? क्योंकि अगर कोल्ड वॉर 2.0 है तो वेस्टर्न ब्लॉक एक तरफ और कम्युनिस्ट ब्लॉक या फिर सोशलिस्ट ब्लॉक एक तरफ, ऐसा नहीं है। अभी फिलहाल countries are talking more and more of pragmatism, right? Ideology तो है ही है, ideology is there, but we are also going to trade. That, that is, that is what I was, right? Vandal Dutch handle, यही पॉलिसी। तो इससे राइट नाउ इंडिया के साथ मैं कहूंगा एक और पार्टनर आ चुका है जर्मनी, जिससे हम लोग एक अनुमान जरूर लगा सकते हैं there will be more and more traction between Indo German relations also going forward, यानी कि इंडिया और जर्मनी के रिलेशंस भी और बढ़ सकते हैं आगे चल के। That's the stance as of now. जैसे कि आपने देखा, विजिट उतनी ज़्यादा ज़रूरी नहीं थी, विजिट में ज़्यादा कुछ बड़ी चीज़ें हुई नहीं, ट्रेड रिलेटेड बातें हुई, कुछ स्टेटमेंट्स आए न्यूक्लियर वेपन के बारे में, क्लाइमेट चेंज के बारे में एटसेट्रा, लेकिन सिंबॉलिकली बहुत ज़रूरी थी कि कहीं ना कहीं हम लोग हिस्ट्री में नहीं जाने वाले हैं। हम लोगों ने जो पहले कोल्ड वॉर देखा उस तरह की सिचुएशन नहीं होने वाली अभी। तो वेस्टर्न ब्लॉक से भी major countries they are very open to trading with China. That's the basic understanding from this particular discussion, right. अगर इस चीज़ के ऊपर कोई अपडेट आएगी, कोई भी नई चीज़ होगी तो हम लोग ज़रूर चर्चा करेंगे। आशा करता हूँ कि this was interesting and eye opening for you. Thank you for watching इस वीडियो। जय हिंद।
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।